हाय दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है हर बार की तरह, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो bageshwar Dham Sarkar है, Balaji Maharaj का जो वहाँ मंदिर है, वहाँ कैसे जाएंगे उसके बारे में मैं आज आपको फुल इन्फॉर्मेशन दूंगा। मैं कल ही वहाँ से वापस आया हूँ और मैंने सोचा आज एक वीडियो बनाई जाए और उसमें सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आप कहाँ पे वहाँ पे जाके स्टे कर सकते हो और आपको कैसे जाना है, कौन सा नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है और बाकी की सारी चीज़ें। तो आइए दोस्तों हम जल्दी से चलते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको पहले ये बताता हूँ कि bageshwar Dham Sarkar है कहाँ पर। तो दोस्तों आप गूगल पर सर्च करेंगे बागेश्वर धाम गढ़ा मध्य प्रदेश, और ये भारत के मध्य प्रदेश राज्य के एक छतरपुर रेलवे स्टेशन से महज 24 किलोमीटर की दूरी पर एक गांव है गढ़ा, वहां स्थित है bageshwar Dham Sarkar बालाजी का मंदिर। तो दोस्तों आपको bageshwar Dham Sarkar के दर्शन करने हैं तो आपको आना पड़ेगा छतरपुर रेलवे स्टेशन। ये नियरेस्ट रेलवे स्टेशन है यहाँ का। और छतरपुर रेलवे स्टेशन का जो नाम है उसका नाम है महाराजा छत्रसाल स्टेशन छतरपुर। तो और इसका कोड है एम सी एस सी, ये यहाँ का रेलवे का कोड है।
और फिर इस छतरपुर रेलवे स्टेशन में उतरने के बाद आप इस गेट से बाहर जाएंगे और बाहर जाके आपको काफ़ी सारे ई रिक्शा वाले आपको अप्रोच करेंगे और वो लगभग पचास रुपये लेंगे आपसे सवारी के बागेश्वर धाम तक के। और फिर रेलवे स्टेशन से निकलने के बाद ई रिक्शा पर कम से कम 18 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद आप पहुंचेंगे इस जगह पर। इसको Ganj Tower बोलते हैं, ये यहाँ का नियरेस्ट लैंडमार्क है।
और दोस्तों Ganj Tower पहुंचने के बाद आपको यहाँ से गढ़ा गांव की तरफ अंदर जाना होगा मेन रोड से, और अंदर तकरीबन आपको 5 या 6 किलोमीटर अंदर जाना होगा गढ़ा गांव की तरफ। और वहाँ जाने के बाद आपको bageshwar Dham Sarkar जी का पूरा दरबार आपको मिल जाएगा। तो jai Balaji Maharaj की जय सीताराम।
और फिर Ganj Tower से आप अंदर जाएंगे गढ़ा गांव की तरफ, लगभग 3 किलोमीटर के बाद आपको एक पार्किंग मिलेगी। और पार्किंग से लगभग 1.5 किलोमीटर अंदर जाने के बाद हम इस जगह पर पहुंचते हैं। यहाँ हम अपना फ्रेश होते हैं, नहाते धोते हैं। और सामने ये जो आपको रोड दिख रही है, यहाँ पे 1.5 किलोमीटर बाद आगे जाके मंदिर है। और अब लगभग 1 या 1.5 किलोमीटर वॉक करने के बाद आपको दर्शन होंगे भव्य मंदिर श्री bageshwar Dham Sarkar जी के। दोस्तों फाइनली अब हम श्री बागेश्वर धाम पहुंच गए हैं और यह घर हमारे पूजनीय महंत श्री Dhirendra कृष्ण गुरु महाराज जी के पूज्य श्री दादा गुरु जी महाराज जी की गद्दी है। आइए अब मैं आपको लेके चलता हूँ बागेश्वर धाम की तरफ और आपको भी दर्शन करवाता हूँ। जय बागेश्वर धाम की।
और दोस्तों अब आप ये देख रहे हैं भव्य मंदिर श्री bageshwar Dham Sarkar का, Balaji Maharaj का। और ये यहाँ पर आप इतने सारे नारियल देख रहे हैं, यहाँ पर लाखों की तादाद में श्रद्धालु आते हैं और यहाँ पे नारियल चढ़ा के जाते हैं और यहाँ से खुशी-खुशी जाते हैं Balaji Maharaj का आशीर्वाद लेके।
ये रहा ऊपर भव्य मंदिर बागेश्वर धाम महाराज का, और यहाँ पर हवन कुंड है, यहाँ हवन होते हैं और लोग यहाँ पे पूजा करते हैं।
और वहाँ जो महाराज जी हैं, महाराज जी की गद्दी है। और यहाँ सामने ये जो काउंटर है, यहाँ से प्रसाद मिलता है, अभिमंत्रित नारियल और जो प्रसाद होता है बाबा का चढ़ा हुआ, वो यहाँ से हमें मिलता है।
और इस प्रसाद के काउंटर की ये वाली खिड़की से आपको महाप्रसाद मिलेगा, तो इसके लिए आपको मात्र बीस रुपये यहाँ देने होंगे। और महाप्रसाद लेने के बाद वहाँ पीछे से हमें Balaji Maharaj का सिंदूर वाला नारियल लेना है और उस सिंदूर वाले नारियल को पांच लौंग के साथ लाल कपड़े पर लपेटकर अपने घर के मंदिर में रख देना है।
और दोस्तों यहाँ bageshwar Dham Sarkar में Balaji Maharaj के इस भव्य मंदिर में आपको प्रतिदिन भंडारा भी मिलेगा। रोज़ आपको यहाँ पे भंडारा मिलेगा। और भंडारे की जो टाइमिंग्स हैं वो दिन में बारह बजे से दो बजे तक होती हैं। शाम की टाइमिंग का मेरे को कंफर्म नहीं है, शायद छः से आठ बजे के बीच में होती हैं। और दोस्तों ये तो अभी तक मैंने आपको बताया कि आप यहाँ पे ट्रेन में कैसे आ सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ अगर आप बाय एयर आना चाहते हैं तो, तो बाय एयर आने के लिए आपको Khajuraho Airport है यहाँ पर, वहाँ आना पड़ेगा। और ये जो Khajuraho Airport है ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और इसका जो कोड है, एयरपोर्ट कोड है, वो है एच जे आर। ये यहाँ का Khajuraho Airport का कोड है और वहाँ से ये है अट्ठाईस किलोमीटर की दूरी पर। तो वहाँ से आप जब आएंगे वहाँ से भी आपको सेम आपको टैक्सी, ई रिक्शा वगैरह आपको एयरपोर्ट के पास से मिल जाएंगे। तो Khajuraho जो एयरपोर्ट है वो यहाँ का नियरेस्ट एयरपोर्ट है और मुझे इसके बारे में तब पता चला जब मैं वहाँ पहुँच गया था। अदरवाइज़ मुझे भी बाय एयर ही जाना था, बट मेरे को नहीं पता था वहाँ एयरपोर्ट नियरेस्ट कौन सा है। मैं सोच रहा था ग्वालियर एयरपोर्ट नियरेस्ट है, बट ऐसा नहीं है, Khajuraho Airport है वो वहाँ का नियरेस्ट एयरपोर्ट है।
और दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि आप जब भी यहाँ आएंगे आपको बहुत इजीली खाना मिल जाएगा और सत्तर से अस्सी रुपये में महज आपका पेट भर के आपको यहाँ खाना मिलेगा। और मैं भी जब यहाँ इस ढाबे में बैठ के चाय पीने लगा तो मेरी नज़र पीछे इस पोस्टर में गई और इस पोस्टर में मैंने पाया कि दिल्ली से bageshwar Dham Sarkar Chhatarpur के लिए डायरेक्ट एक वॉल्वो चलती है जो कि रोज़ चलती है और ये उनका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है।
तो दोस्तों अभी तक तो मैंने आपको बताया कि आप bageshwar Dham Sarkar के दर्शन करने के लिए आप कैसे आएँ और I hope आपको अभी तक ये समझ में आ गया हो। अब मैं आपको जल्दी से थोड़ा सा ये बताता हूँ कि जब भी आप यहाँ आएंगे तो आप यहाँ पे स्टे वगैरह का आप कैसे करेंगे, क्योंकि जो गड़ा गांव है ये गांव है एक छोटा सा, यहाँ पे आसपास कुछ ऐसे होटल्स वगैरह तो कुछ नहीं दिखे मुझे। तो अब मैंने थोड़ी सी रिसर्च करी इस बारे में, तो अब मैं आपको थोड़ी सी ये डिटेल्स भी बताता हूँ कि आप कैसे यहाँ पे रह सकते हो, कैसे यहाँ पे आप स्टे कर सकते हो।
तो अगर आप बाय ट्रेन आ रहे हो तो दोस्तों ये झंडा जो लगा हुआ है ये रेलवे स्टेशन है छतरपुर का और इसके पास तीन होटल्स हैं जो कि डिसेंट हैं, दी रुद्राक्ष, दी लॉर्ड और दी कैपिटल। तो ये तीन होटल हैं जो कि डिसेंट हैं।
और दोस्तों अगर आप बाय एयर आना चाहते हो तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Khajuraho Airport के आसपास आपको बहुत सारे अच्छे होटल्स मिलेंगे, तो बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेनी है। बट मैं आपको एक चीज़ सजेस्ट करूँगा कि आप जब भी बाय ट्रेन से भी आओ या बाय एयर से भी आओ, जैसे भी आओ, आप आने के बाद आप होटल चेक इन करो। होटल में चेक इन करने के बाद आप वहाँ पे फ्रेश वगैरह हो, नहाओ धो, उसके बाद आप बाबा जी के दर्शन करने के लिए जाओ। और ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब मैं छतरपुर पहुँचा था तो वहाँ पे आसपास कोई होटल, कोई लॉज वगैरह ऐसा नहीं था। मतलब जब मैं बाबा के धाम पहुँच गया था तो वहाँ जाने के बाद वहाँ पर ऐसा कुछ फैसिलिटी नहीं लगी, तो मुझे ओपन में वहाँ पे जैसे जो नलके लगे हुए होते हैं, जो अपने आप ही पानी आ रहा होता है नलकों में, हैंडपम्प टाइप के, तो मैं वहीं पे ओपन नहाया था। मतलब खुले में जैसे सभी नहा रहे थे तो मैंने भी वहीं पे नहा लिया। तो अगर आपके साथ कोई फैमिली मेम्बर्स हैं या कुछ लेडीज़ हैं आपके साथ, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आप एयरपोर्ट या रेलवे स्टेशन के आसपास आप जो भी होटल्स ले रहे हो, आप होटल्स लो और होटल में आप चेक इन करो और आराम से फ्रेश होके फिर आप उसके बाद बाबा जी के दर्शन करने के लिए जाओ। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच दोस्तों, जय हिंद। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें jai Balaji Maharaj की, jai bageshwar Dham Sarkar की, जय सीताराम।